नमस्कार, प्रणाम, आदाब। कोविड-19 के प्रादुर्भाव की वजह से आज विद्यार्थी शाला में प्रत्यक्ष अध्ययन अनुभव लेने से वंचित हैं। बृहन्मुंबई महानगरपालिका शिक्षण विभाग ने एक सराहनीय कदम उठाया जिससे हमारा कोई भी विद्यार्थी शिक्षा से वंचित न रहे। और इस श्रृंखला के अंतर्गत हम अपने विषय के रोचक घटक लेकर, रोचक वीडियोस लेकर आपके सामने उपस्थित रहेंगे। और इसी के अंतर्गत मैं श्रीमती पूर्णिमा पांडे आप सभी को वर्चुअल स्टूडियो क्लास में आमंत्रित करती हूँ अपने एक नए विषय के साथ, नए घटक के साथ। तो चलें अपने विषय के संग।
बालभारती कक्षा पहली, पाठ तीन, सब्जियां, पृष्ठ क्रमांक छियालीस। हम्म, कुछ सोच रहे हैं जनाब। अच्छा, ये सोच रहे हैं कि चित्रवाचन मैं कैसे करूं? तो देखो, समझो और बताओ। सब्जियां, सब्जियों के बारे में कुछ बताना है क्या? चलो देखें। चित्रवाचन, देखो, समझो और बताओ। पाई हटाकर जुड़े हम। कुछ जुड़ने की बात हो रही है और कुछ हटाकर कुछ जुड़ना है। तो क्या हटाना है? पाई हटानी है। पाई हटाकर जुड़ना है। देखें चलो कौन जुड़ रहा है। जुड़ने के पहले बच्चों हम वर्णमाला की तरफ चलते हैं। पहले अभी तक आपने सभी वर्णमाला की जानकारी ले ली होगी। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ, अं, अः, अ, औ, क, ख, ग, घ, ञ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, ड़, ढ़, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, ण, श, त्र, ज्ञ, श्र। ये है हमारी वर्णमाला। जब भी आप अपना कोई पाठ पढ़ें, इस वर्णमाला को जरूर ध्यान में रखें। यहाँ कुछ हमारे वर्ण ख, ग, घ, च, ज, झ, ञ, त, थ, ध, न, प, ब, भ, म, य, ल, व, श, श, स, क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें कुछ कुछ वर्ण हमें मिल नहीं रहे हैं, जैसे इसमें क नहीं दिख रहा है, ख के पहले क आता है, है ना। यहाँ पे च, छ, ज, झ हो गया, छ नहीं दिख रहा है, मैंने तो बोल दिया च छ, बट छ नहीं दिख रहा है। फिर अरे ये तो ट वाला ग्रुप तो दिख ही नहीं रहा है, ट ठ ड ढ कहाँ गए। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं बच्चों ऐसे वर्ण जो पाई वाले वर्ण हैं। पाई मतलब क्या, जिसमें आप इस तरह की ये लाइन हम देख रहे हैं, ये खड़ी पाई इसे हम कहते हैं, है ना। ये खड़ी पाई यहाँ पर हम देख रहे हैं। तो हमारी वर्णमाला से जो अभी हमने देखी उसमें से ये कुछ वर्ण ऐसे हैं जिनमें ये खड़ी पाई लगी हुई है अंत में, वर्ण के अंत में, यहाँ हम देख रहे हैं लास्ट में, है ना। त के बाद में है, थ के लास्ट में है, ध में है, न में है। इसी तरह हम देखते हैं प में है, अब ब में है। अब यहाँ बीच में फ नहीं आया है, क्यों? क्योंकि फ में खड़ी पाई है क्या, और यदि है तो कहाँ, ये अब तुम लोग जरा सोचो इस बारे में। तो यहाँ पे हम जितने भी वर्ण हम देख रहे हैं, इन सभी वर्णों में खड़ी पाई हम देख रहे हैं। और पाठ के शुरू में ही हमने एक लाइन पढ़ी थी, पाई हटाकर जुड़े हम। तो देखते हैं पाई हटाकर कैसे जुड़ना है। ण, ये ट वाले ग्रुप में ट ठ ड ढ ण, ण में ये हम यहाँ पाई देख रहे हैं। इसके अलावा जो भी वर्ण है हमारी वर्णमाला में, व्यंजन जो भी हैं, है ना, उन व्यंजन में पाई नहीं है, और या कहीं है तो शायद बीच में। कर जुड़े हम। और जुड़ कौन रहा है? तो जुड़ रहे हैं हमारे अक्षर। ये हमारे पाई हटानी है और जुड़ेंगे अक्षर। यदि किसी पाई वाले अक्षर को दूसरे अक्षर से जोड़ना हो तो पहले वाले अक्षर की पाई हटानी पड़ती है। ये पहले वाले अक्षर की पाई हमें हटानी पड़ती है। कैसे हटाएंगे हम और कैसे जुड़ेंगे, चलो आगे देखते हैं। कितने सुंदर चित्र हैं। बहुत से बच्चों को बहुत सारी चीजें याद आई होंगी और बच्चों आप इसको पहचान रहे होगे चित्र किसका है। ये चित्र, ये चित्र है चूल्हा। हमारे गांव में इस तरह से मिट्टी के चूल्हे होते हैं और जिसपे लकड़ी जलाई जाती है और उस पे खाना बनता है। देखा है ना आपने अपने गांव में? तो ठीक है, चलो इसी चूल्हे के बारे में बात करते हैं। अब देखेंगे चूल्हा जो शब्द है इसमें कितने अक्षर आए हुए हैं। तो इसमें एक अक्षर हमें दिखा चूल्हा, ठीक है। अब हम देखेंगे कि ये जो दूसरा अक्षर है इसमें इसमें भी हमें दो अक्षर दिखाई दे रहे हैं। एक कुछ ऐसे आधा आधा सा दिख रहा है और ये तो हमें पूरा दिख रहा है। तो जो आधा दिख रहा है क्या है वो? ल। ल यदि हम लिखते पूरा तो इस तरह से लिखा जाता, लेकिन इसमें कैसा आ रहा है ल? इसमें इस तरह से आधा ल आ रहा है। और उसके बाद क्या आ रहा है? ये आधा ल आ गया और उसके बाद क्या आ रहा है? हा। और शब्द कैसे बना? चूल्हा, चूल्हा। तो अब ये देखो ल जो था ये पाई वाला ल था, है ना। अब इसको जब ह से मिलना था, ह से दोस्ती करनी थी, तो इसमें क्या हुआ, इसकी जो पाई थी वो हट गई और ये आधा ल हो गया, ठीक है। तो ये बन गया चूल्हा। आओ यहाँ देखें, अरे वाह कितना प्यारा बच्चा है। अरे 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 कितने अच्छे से आंखें खोल रहा है, बंद कर रहा है, चिढ़ा भी रहा है तुम लोगों को शायद। नहीं नहीं नहीं, ये तुम लोगों से दोस्ती करने आ रहा है। कौन है ये? ये है एक बच्चा। अच्छा, तो बच्चा में देखें कितने अक्षर हैं। एक है ब और दूसरा है चा। और चा में भी क्या हो रहा है कि हमें दो दो च दिखाई दे रहे हैं। एक च तो ऐसे पूरा है, लेकिन इस च की पाई को हटा दिया और ये च हो गया ऐसे आधा।
और बाद में ये दूसरा च तो है ही है पूरा हमारे पास। अब शब्द कैसे बना? ब, आधा च, पूरा चा, बच्चा। अब ये ये च जो पहला च था, इसको दूसरे च से दोस्ती करनी थी। लेकिन दोस्ती का नियम क्या था? दोस्ती का नियम है कि यदि पहले अक्षर को किसी दूसरे अक्षर से मिलना है तो पहले वाले अक्षर की पाई हट जाती है। तो पहला अक्षर कौन था? च था। तो च की पाई हट गई, पहले च की पाई। तो ये शब्द बन गया बच्चा। अच्छा, ये क्या है? ये तो है चम्मच। आप सब पहचानते हो इसको, है ना? हाँ, चम्मच। देखो सब बच्चे यहाँ कितने खुशी खुशी बता रहे हैं, यस हम भी जानते हैं, ये देख रहे हैं ऊपर से कि हमें क्या दे पढ़ना है, क्या सुनना है, ये सब सुन रहे हैं। अच्छा, और पता है ये तुमको को भी देख रहे हैं। अब चम्मच में कितने अक्षर आए हैं? च, म, म। अब इस म में अब क्या खास बात है? फिर से इसमें एक हमें कुछ आधा दिख रहा है, कुछ पूरा दिख रहा है। तो आधा क्या है? आधा म, फिर पूरा म और लास्ट में च। अब ये पहले वाले म को दूसरे वाले म से दोस्ती करनी थी, है ना? ये जो म था इसको इस म से दोस्ती करनी थी। तो अब दोस्ती का नियम क्या था? दोस्ती का नियम था कि पहले म की एक पाई हट जाएगी, तभी वो दूसरे म से दोस्ती कर सकेगा। तो इसकी पाई यहाँ से हट गई और ये इसने इससे दोस्ती कर ली। तो क्या बन गया? चम्मच। च, आधा म, पूरा म, च, चम्मच। भाई दोस्ती करनी है तो कुछ ना कुछ तो छोड़ना पड़ेगा, कुछ दोस्ती, तभी हमारी दोस्ती आसानी से टिक सकती है। अरे वाह, क्या है ये? ओ लस्सी, बाप रे क्या मजेदार है। देखकर ही लग रहा है कि पी जाऊं इसको। तुम्हें भी लग रहा है ना? हम्म। अब लस्सी में कौन कौन से दो शब्द हैं? दो अक्षर हैं, शब्द नहीं। लस्सी एक शब्द है और लस्सी एक शब्द में कौन कौन से अक्षर हैं? तो ये है ल एक अक्षर और दूसरा है सी। अब सी में क्या है? वही बात है इसमें। कौन सी बात? कि एक तो स जो है ये आधा है और दूसरा जो स है ये पूरा है। आधा स, ये आधा स और पूरा स। अब इसको लस्सी शब्द कैसे बना? ल, आधा स, पूरा स। स में कौन सी मात्रा? ई की मात्रा। शब्द बन गया लस्सी, टेस्टी, स्वादिष्ट, डिलीशियस लस्सी। उल्लू। <laughs> उल्लू, सभी लोग पहचानते हैं इसको, उल्लू। उ और लू, है ना, दो श, दो अक्षर है इसमें, एक आधा ल और दूसरे पूरा ल। हमने देखा था इसके पहले भी, ये आधा ल और ये पूरा ल। आधा ल कैसे हुआ? इसकी जो है ल की जो यहाँ पाई होनी चाहिए थी, जैसे इस ल में है, ये पाई हट गई। क्यों हट गई? क्योंकि इस ल को इस ल से दोस्ती करनी थी, दोस्ती किए बिना नया शब्द नहीं बन रहा था। तो भाई इस नियम आ गया पहले बीच में कि भाई दोस्ती करनी है तो अपनी पाई हटाओ। ये पाई हट गई, इसकी दोस्ती हो गई और शब्द क्या बना? शब्द बना उ ल लू, उल्लू। हम्म, अरे वाह, कितनी सारी क्या है सब्जियां, बहुत सारी सब्जी है इसमें। तुमने बहुत सारी सब्जी खाई भी होगी इसमें से। अब सब्जी इस शब्द में कितने अक्षर थे? स जी। तो अपने जब जी है इसमें दो अक्षर फिर दिख रहे हैं, एक अक्षर है ब, लेकिन ये आधा ही दिख रहा है, ब के आगे की पाई नहीं दिख रही है, और जी। अब ब का मन हुआ कि मैं जी से दोस्ती करूं, हाथ मिलाऊं, लेकिन फिर वो नियम याद आया कि भाई यदि किसी से दोस्ती करनी है तो आपको एक पाई हटानी पड़ेगी अपनी। तो ब की पाई हट गई और स आधा ब जी, सब्जी। अरे वाह, ये है चप्पल। चप्पल भी आप सब पहनते हो, आपकी मम्मी पहनती है, आपके पापा पहनते हैं, आपकी मम्मी भाई पहनते हैं, आपकी दीदी पहनती है, छोटे भाई बहन पहनते होंगे, और आप भी तो पहनते हो ना चप्पल।
चप्पल में कितने अक्षर हैं? च, प, प डबल प है और हम्म डबल कैसे? एक दिख रहा है ना, एक प आधा दिख रहा है, एक प पूरा। ये प इस तरह से आधा, फिर ये पूरा। अब वही बात हुई कि ये प का मन हुआ कि मैं इस प से दोस्ती करूं। अब प तो हमेशा पूरा ही होता है, लेकिन दोस्ती का नियम था कि भाई आपको जब मिलना है, दोस्ती करनी है, हाथ मिलाना है, तो अपनी पाई हटानी पड़ेगी। तो पहले वाले प की पाई हट गई और ये पूरे प से मिला। और तीसरा अक्षर है ल, च आधा प, पूरा प, ल, चप्पल। तो इस तरह से एक नया शब्द बन गया चप्पल। और जब ये चप्पल शब्द बन गया और ये दोनों प की दोस्ती हिट एकदम से। अब हमने बहुत सारे शब्द ऐसे देखे जिसमें दो अक्षर जुड़े हुए थे। अब हम ऐसे कुछ प्रश्नों को हल करेंगे। दिए गए शब्दों में जुड़े हुए अक्षर पहचानो और उन्हें क्या करो, उन्हें गोल करो। आपको उन अक्षरों को गोल करना है जो जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो चलो चलो देखें, पहला शब्द कौन सा है? लस्सी। ये तो अभी अभी हमने शायद देखा था ना ये शब्द, तो ये तो आप सबको ध्यान में होगा कि इसमें कौन से अक्षर जुड़े हुए हैं। हम्म फटाफट बताओ, याद आया? हम्म बिल्कुल सही पहचाना। ये जो स है ये जुड़ा हुआ है, एक स आधा है और दूसरा स पूरा है। चम्मच, ये भी तो अभी देखा ना हमने। ये जल्दी जल्दी बताओ, ये तो तुमको आना चाहिए क्योंकि अभी ही हमने पढ़ा है इसके बारे में। हम्म वेरी गुड। चम्मच में म है, एक आधा म और दूसरा पूरा म, ये म अक्षर जुड़ा हुआ है। तीसरा, अरे यार ये भी तो अभी हमने देखा, चूल्हा। जल्दी बताओ इसके बारे में फटाफट। हम्म चूल्हा में ल जो है ये ह में जुड़ा हुआ है। उल्लू, <laughs> ये भी तो देखा अभी। चलो इसका आंसर तो तुमने जल्दी जल्दी बता दिया, इसमें ल, ल जुड़ा है पूरे ल से। हम्म ये नया शब्द है, इसमें कौन सा अक्षर जुड़ा हुआ है? पहचानो पहचानो, कोशिश करो। यस, हम्म इसमें जुड़ा है ग, ग्वाला, आधा ग। अब ग की पाई नहीं है यहाँ पे, देखो ग व में जुड़ा ग्वाला।
हम्म, चलो देखें, पहला शब्द है शत्रुघ्न। इसमें कौन सा अक्षर जुड़ा हुआ है? हम्म, सही पहचाना, ये जो घ अक्षर है ना, ये इसमें जुड़ा हुआ है। तो जब इसने न से दोस्ती की तो घ की पाई हट गई और शब्द बना शत्रुघ्न। सब्जी, ये तो अभी हमने शब्द किया था, इसका आंसर तुम जल्दी जल्दी दोगे। सभी लोग फटाफट बताओ। वेरी गुड। ब इसमें है, उसने ज से दोस्ती की तो ब की पाई हट गई। चप्पल, ये भी अभी हमने किया था, तो इसका आंसर आपने जल्दी दे दिया, आधा प और पूरा प। ग्लास, ये नहीं किया है, नया शब्द है ये। हम्म, लेकिन आप होशियार बच्चे हो, जल्दी बताओगे। यस, इसमें अब ग ने ल से दोस्ती की तो ग की पाई हट गई और शब्द बन गया ग्लास। तो बच्चों, आज हमने बहुत सारे अक्षर जोड़े। तो जब एक अक्षर दूसरे अक्षर से जुड़ रहा था, पाई वाला अक्षर था, तो उसको अपनी पाई हटानी पड़ी। तो पाई वाला अक्षर जब दूसरे अक्षर से जुड़ता है तो पहले अक्षर की पाई हट जाती है। ठीक है।
यह वीडियो देखा, सुना और समझा। मुझे पूरा विश्वास है कि यह वीडियो आपको पसंद आया है। इसे अधिकाधिक देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने साथियों के साथ शेयर भी करें। आपके सुझाव और आपके कमेंट्स नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपेक्षित हैं, कृपया हमें इनसे जरूर अवगत कराएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए विषय के साथ, किसी नए घटक के साथ। तब तक धन्यवाद।